हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं MotorByte। आज फिर एक scorpio N का वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं और हमारे साथ हैं संदीप जी। संदीप भाई, आप Accessories की बात कर लेते हैं जो आपने लगाई है थोड़ा सा, क्योंकि काफ़ी अच्छी लग रही है आपकी गाड़ी दिखने में। क्या क्या करवाया है इसमें?
इसमें एक तो ये bug deflector है, आपको शोरूम से भी मिल सकता है या एम टू ऑल करके इनका वेबसाइट है, हाँ उस पर भी खरीदेंगे तो वो महीना दो महीने में आ जाता है।
अच्छा, महिंद्रा की ऑफिशियल वेबसाइट दो महीने में आता था,
ये बहुत देर में देते हैं, मतलब आपको जिस दिन ऑर्डर प्लेस करेंगे सात आठ दिन में तो कंफर्मेशन मिलती है ऑर्डर प्लेस होने के, सात आठ दिन बाद आपको मिलता है कि हम अब डिस्पैच करेंगे।
ये ज़्यादा हो गया क्योंकि वेबसाइट पे कंफर्मेशन ही आठ दिन बाद आ रहा है।
हाँ, ये महिंद्रा वालों की कमी है, उनको सुधारनी चाहिए, मेरी रिक्वेस्ट है महिंद्रा वालों।
सही है, चीज़ें कम है वो समझ में आती है, वेबसाइट स्लो है या वेबसाइट में ऑर्डर कंफर्मेशन आठ दिन में आ रही है, ये बात समझ में नहीं आई।
राइट, जैसे ये वाला पार्ट है, ये Accessories में शोरूम से लिया मैंने, अगर मैं एम टू ऑल पे ऑर्डर करता वहाँ पे भी हो जाता, बट ये वाला पार्ट जो है उस पर एक डेढ़ महीने में आता, उन्होंने हाथों हाथ दे दिया।
अच्छा, हम्म, क्या कॉस्ट आई इसकी?
शोरूम पे, शोरूम एक बात बता देता हूँ मैं आपको, ये चीज़ भी कोई नहीं डिफाइन करेगा। जैसे मैंने ये ख़रीदा, let's imagine कोई भी कॉस्ट बोल रहा हूँ, जैसे दो हज़ार रुपये ख़रीदा मैंने एम टू ऑल से, घर पे आया खुद उतार के मैंने इसकी डबल टेप चिपका लिया।
हम्म,
अगर आप इसको शोरूम से लेते हैं तो आपको तीन हज़ार रुपये का पड़ेगा ही।
अच्छा, और वैसे कितने का पड़ा आपको?
ये दो हज़ार रुपये का, मैं कोई भी रेट बता दे रहा हूँ, जैसे आप इमेजिन करिए दो हज़ार रुपये का पड़ा ये। अगर आप शोरूम से लेंगे तो एक हज़ार रुपये ऐड ऑन कर देंगे वो आपके, अच्छा।
अच्छा,
A B C D charge लगा के, सर्विस टैक्स, ये टैक्स वो टैक्स लगा के आपके वो तीन हज़ार, उसमें वो बोलेंगे आपके लेबर चार्ज भी हैं, चिपकाने के लेबर चार्ज, ऐसे बोलते हो।
ये तीन हज़ार पड़ जाएगा। अच्छा, इसका एक यूसेज भी बता दीजिए संदीप भाई, बहुत लोगों को इसका यूसेज नहीं पता होगा।
इसको बोलते हैं bug deflector.
Deflector बेसिकली जो आपके बग्स जो आके बोनट या शीशे पे लगते हैं हाई स्पीड पे,
देखिए अगर आप हाईवे पे गाड़ी चलाते हैं तो अगर वो उसके लेफ्ट राइट में फार्म्स हैं, खेती बाड़ी हो रही है, तो वहाँ पे दोपहर शाम के टाइम में ज़्यादा बोलते हैं खिदवा होती है बेसिकली, वो उड़ती है, वो ऐसे जाके चिपकती हैं शीशे पे। और सबसे ड्रॉबैक क्या होता है, पानी मारने पे भी वो काटती नहीं है, चला लो वाइपर, वो काम ही नहीं करेगा, हटेगा ही नहीं, मेरा तो हटता नहीं भाई, औरों का पता नहीं।
वाइपर चला नहीं सकते आप। नहीं, अच्छा अच्छा, चिपक जाती है, मतलब लिटरली चिपक जाती है वो जाके।
तो ये लगाने से क्या होता है, चिपक जाती है। तो इससे ना, ये देखो, ये जो इसका जो ये एयर डायनेमिक जो गया हुआ ऐसे गया हुआ, आप देखिए ऐसे, तो ये यहाँ तक अपने को बचाता है,
मिक्स है, हाँ। हम्म, तो कहीं ना कहीं जो यहाँ से यहाँ से ही वो हटाना शुरू करता है।
यहाँ से हटाना शुरू करता है, यहाँ पे चिपकता है, फिर इसको रगड़ के साफ करना पड़ता है साबुन वाबुन से, तब हटता नहीं, तो ये बहुत गंदा लगने लग जाता है।
हम्म,
मैं मनाली गया था तब मैंने फेस किया है। ऐसी गाड़ियों में जिसका एरोडायनेमिक थोड़ा सा स्लाइटली बेंट हो, जैसे इसका बेंट, अगर आप थार की बात करें उसमें ऐसे है, उसमें भी आता है bug deflector, लगा लो, उसका अलग bug deflector आता है, लेकिन उसका bug deflector काम नहीं करता।
बेंड है, हाँ, वहाँ काम नहीं करेगा, उसका अलग होता,
अब लोग बोलेंगे, थार वाले कंप्लेंट करेंगे आपकी वीडियो देख के कि मैं गलत बता रहा हूँ, लेकिन वो सिनेरियो है ना, उसका शीशा ऐसा है।
वो स्ट्रेट है।
आप एक्स वी सेवन हंड्रेड में लगाइए, उसमें बहुत अच्छे से काम करेगा, आप इसमें बहुत अच्छे से,
अच्छा, जहाँ एरोडायनेमिक्स पूरी तरह से है, जहाँ पे बेंड हो रही है, ये भी पूरा
आप सफारी में लगाइए, सफारी का एरोडायनेमिक बहुत अच्छा है, उसमें बहुत अच्छे से, उसमें तो बल्कि बिना इसके ही काम करता है। हाँ, तो डायनेमिक्स ऐसे होने चाहिए गाड़ी के ताकि वो काम भी करे, नहीं तो आप शीशा ऐसा लगा रहे हो और ऐसे लगा रहे हो, टक्कर मारेगा ना।
ठीक है।
और क्या क्या करवाया भाई?
और इसमें वैसे तो टॉप मॉडल है, सब क्रोम आता है इसका, ये भी क्रोम था, ये सारा मैंने डी क्रोम करवाया हुआ है,
हम्म हम्म। ये एक कमाल की चीज़ लगी मुझे dechrome करा रखा है भाई ने।
क्योंकि ये ब्लैक के साथ ये ब्लैक सूट कर रहा था। अगर इसको मैं क्रोम छोड़ता ना तो वो अजीब सा लगता, जो अजीब सा लगा भी था मेरे को तो
इसकी जो बीच लुक है ना इन इन चीज़ों से और निकल के आ रही है।
राइट राइट तो ये भी क्रोम था इसका, मैंने ये भी इसको डी क्रोम कराया।
dechrome करने से इसका और बढ़िया लग रहा है।
और ये वैसा नहीं है, लोग बोलेंगे क्यों कराया, जो बेस मॉडल है उसमें काला ही आता है, वो ऐसा काला आता है, ठीक है।
अच्छा ऐसा गाला आता है।
तो वो ये शाइनिंग ये शाइनिंग हाँ तो ये शाइनिंग जो आ रही है ये आपको, ये एक अगर वो भी चाहेंगे ना तो उनको उसके लिए भी खर्चा करना पड़ेगा, तो ये एक पार्ट ऑफ फीचर है।
इस तरह से नहीं आता ये शाइनिंग ग्लॉस ग्लॉसी में नहीं आता है। हाँ। लुक आ रही है ये पूरी। हम्म। नहीं नहीं ये ब्लैक और इस ब्लैक में फ़र्क है। आप ये ये ब्लैक और ये ब्लैक देखेंगे फ़र्क है दोनों में।
फ़र्क है ये ये आपको वीडियो में जितना भी दिख रहा हो ये ब्राउनिश है थोड़ा सा,
हाँ ये इधर से दिखाओ मंजित।
ये थोड़ा सा ब्राउनिश शेड है इसका हल्का हल्का,
ये ये जो वैसा ब्लैक है ये थोड़ा ग्लॉसी ब्लैक है और हल्का सा ये ना वो दे रहा है।
हाँ ये ग्लॉसी है, ब्राउनिश फीलिंग दे रहा है।
हाँ रिफ्लेक्शन दे रहा है ब्राउन ब्राउन सा।
हाँ अब ये देखिए इसमें यहाँ पे भी मैंने ये भी dechrome हो रखा है, आता ये भी ब्लैक है एज it is, but ये भी dechrome हो रखा है।
शाइन है।
ये देखिए टेप जो है, वैसे तो इसमें मैंने ये भी करा हुआ है, लेमिनेशन बोल सकते हो, इसको PPF बोलते हैं लोग, तो PPF
अच्छा एक और कमाल की चीज़ भाई ने PPF खुद ही कर रखी है।
हाँ ये खुद से ही कर रखी है, ज़्यादा बड़ी चीज़ होती नहीं है, दिखाते हैं उसको बहुत ज़्यादा पता नहीं कितने रुपए लेते हैं, लाख रुपए से ऊपर खर्चा आने लगा इसका।
पूरी गाड़ी का हाँ।
हाँ और मेरे को
आप अगर पैनल वाइज भी कराओ तो भी मेरे ख्याल से बीस बीस पच्चीस हज़ार का लग जाता है इसमें।
मैं मैं इसके पैनल के गया था बम बोनट के लिए कि मुझे सिर्फ बोनट बोनट कराना है, इसका दस हज़ार रुपये चार्ज करने को बोला मैं हैरान हो गया यार, इतना ज़्यादा नहीं आता, <laughs> ट्रांसपेरेंट टेप का इतना कॉस्ट आ ही नहीं सकता, क्योंकि जो मेरा तो तीन चार हज़ार रुपये खर्चा है टोटल भी खुद से किया है मैंने, क्योंकि इसका जो रोल आता है ना,
हाँ पर पैनल ले। अच्छा आपका क्या खर्चा आया ये बताइए। अच्छा उसके लिए क्या क्या आपने मतलब अरेंज किया? वो गन आती है कि हीटिंग गन आती है?
एक गन आती है, एक हीटिंग गन आती है, एक वो वो आता है स्लाइडर आता है जो कि फिल्म लगाने के लिए भी काम आता है, स्लाइडर आते हैं दो तीन रबर वाले आते हैं दो तीन स्लाइडर, एक बिल्कुल पतले वाला नॉब का आता है, एक थोड़े से मोटे नॉब का आता है।
स्लाइडर आता है हाँ हाँ। रबर का रबर वाला स्लाइडर होता
पतले वाले का जब पानी डालते हैं इसके पीछे एक आइसोप्रोपाइल अल्कोहल आता है, तो वो सारा कुछ मिला के बात करें तो हज़ार रुपये का पड़ता है।
है। एक अल्कोहल भी आता है कोई? ये सारी चीज़ें।
हाँ और ये जितनी मैंने फिल्म सारी गाड़ी पे तो नहीं लगा रखी, एक इधर लगी है बम्पर पे, एक बोनट पे और एक बैक साइड बम्पर पे, तो ये फिल्म टोटल आपको तीन हज़ार रुपये की पड़ती है।
हाँ। बताओ।
तो चार हज़ार रुपये का सामान है, आपको दो दिन देने हैं खुद के, और ये नहीं पूरा पूरा दिन लगे रहो पागलों की तरह। एक अपने भाई को या कोई भी एक सपोर्टिंग आदमी लग के साथ में लगा देगा तो तीन चार घंटे में लगता है एक पार्ट, कोई सा भी कोई सा भी पार्ट पकड़ लो लगता है दो तीन घंटे है, क्योंकि उसका ना ये ऐसे पकड़ के करना पड़ता है।
पर ठीक है
देखिए थोड़ी सी मेरी कटिंग गलत हो रखी
संदीप भाई बोनट बोनट में भी खैर काफ़ी इसमें जो है वो लाइंस है एरियाज़ है कर्व्स है फिर भी चलो ठीक है एक बार में हो जाएगा।
है, आप देखिए यहाँ पे मेरी ये मेरी मेरी कमी, ये मेरी कमी है, ये मेरी कमी है, यहाँ से दिखाएंगे ना तो देखो लाइन दिखेगी ऐसी लगी हुई,
हाँ लेकिन यहाँ थोड़ा डिफ़िकल्ट है लगाना यहाँ आपने इतनी सफ़ाई से कैसे लगा लिया?
यह तीन बारी लगी है यहाँ पे जब जाके लगी है। ये देखिए ना यहाँ पे कटिंग भी अभी भी हल्की हल्की गलत है।
हाँ मतलब मैं वही कह रहा हूँ बोनट पे तो चलो फिर भी सीधा सीधा है हालांकि इसमें भी काफ़ी कर्व्स है उसके बाद भी चलो ठीक है लग सकता है यहाँ पे बहुत थोड़ा टफ है लगाना।
हाँ ये देखिए ना यहाँ पे जो ये लगा, ये कटिंग गलत है थोड़ी सी, इस वजह से ये मिट्टी दिख रही है चिपकी हुई है ना।
ये देखिए ये देखिए, ये गलत हो रखा है ना, लेकिन ठीक है, मेरा काम चल रहा है है ना, ये देखिए, ये थोड़ी कमी है।
गलत हो रखा है। काम चल रहा है। क्योंकि एक एक जो चीज़ मुझे समझ में आ रही है कि सबसे ज़्यादा जो गाड़ी लगती है बम्पर से लगती है साइडों में और तो कहीं लगेगी नहीं।
हाँ। ऐसा न, लग, लगने का नहीं लगने का लगने का तो ये बचा नहीं सकता। वो लोग झूठ बोलते हैं जो बचा लेता है।
हाँ।
इसका इसका बेनिफिट क्या होता है?
पेंट बचेगा ना आपका पेंट बचेगा।
गाड़ी आपकी चलती डेली है।
हाँ।
तो जो गाड़ी पे कुछ ऐसे वो होते हैं जो चिपक जाते हैं जो हटते नहीं हैं। चाहे रगड़ लो कुछ भी वहाँ से फिर घिसना पड़ता है और वो घिस के निशान आ जाते हैं।
रबिंग वही रबिंग जाएगी फिर आप।
वो रबिंग जाती है। तो ये ये लगने से सिर्फ़ उसी चीज़ का बचाव होता है और कोई बचाव नहीं।
एक जो मेरी पर्सनल फेवरेट या भाई ने जो करा रखा है वो है इसके alloys को डी डी क्रोम करा रखा है।
हाँ ये बाहर से करवाएँ।
आप देखें तो इसके जो है वो सिल्वर में ही आते हैं। सिल्वर में आते हैं ना भाई?
हाँ ये क्रोम देखो ये वाला हिस्सा तो ओरिजिनल कलर है।
हम्म।
ठीक है ये वाला क्रोम आता है।
ये क्रोम करा रखा है।
ये क्रोम ये ब्लैक करा रखा है इसको डी क्रोम करा।
डी क्रोम बेस डी क्रोम करा रखा है। तो ये वो ये बिल्कुल वैसी फील दे रहा है कि आफ्टर मार्केट आपने जो है alloys ही चेंज करा दी है इसकी।
हाँ बहुत अच्छी लुक आ रही है।
अच्छी लुक आ रही है इसकी। और डोर हैंडल्स भी करा रखे हैं मेरे ख्याल से।
ये हो गया ये भी क्रोम आता है इसको भी डी क्रोम किया हुआ है।
ये ये रह गया क्या?
हाँ ये रह दिया मुझे लुक अच्छी आ रही थी इसकी क्रोम करने की मुझे ज़रूरत मुझे मुझे लगा था कि करा लेना चाहिए बट मैं पर्सनल फीलिंग बताऊँगा।
अच्छा। करा लेना चाहिए मेरे हिसाब से करा लेना चाहिए।
अगर आप इसकी यहाँ से देखिए मेरी नज़र से मतलब आप यूज़र्स को भी दिखाइए अपने व्यूअर्स को अब यहाँ से देखिए।
हाँ।
अगर आप इसका अगर आप कह रहे हैं ब्लैक कराने की इसको तो ये वाला हिस्सा साथ में ये वाला ब्लैक कराना पड़ेगा जो ये नीचे वाला है।
हाँ। अच्छा अच्छा।
लेकिन अगर ये ब्लैक कराई दिया तो फिर बेस मॉडल बन जाएगा ना ये।
<laughs> फिर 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 आपका अच्छा ये ये मैं बताऊँ फोर बाई टू गाड़ी है लेकिन भाई ने जो है अलग से फोर एक्सप्लोर का लोगो भी लगा रखा है।
तो डिफरेंस कैसे रहेगा इसमें? ये भी एम टू ऑल पे मिलता है। किसी को ख़रीदना हो तो एम टू ऑल पे मिलता है।
अच्छा महिंद्रा खुद कहती है अपनी गाड़ी को बना लो फोर बाई फोर।
कुछ भी बनाओ, सब कुछ बनाओ, ये एम टू ऑल से मिलता है, ये आता है शायद सात सौ रुपये का। सात सौ आठ सौ रुपये के एग्जैक्टली आइडिया तो नहीं पता, इतने का ही आता है बट मिल जाता है।
ये लिमिटेड एडिशन ये सब भी एम ट्वेल्व का ही है सारा ये भाई आफ्टर
ये मैंने आफ्टर मार्केट ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट
नीचे की बिटिंग भी पूरी है डी क्रोम करा रखी है। इनफैक्ट जो बैक लाइट्स जो है रियर लाइट्स हैं ये भी स्मोक करा रखी है लाइट्स।
स्मोकी पूरी काली तो नहीं करवाई मैंने बट इतना करवा रखा है कि आ, अच्छा लग रहा है मतलब एक कॉम्बिनेशन
हाँ स्मोक करा रखी एक्चुअली वाइट में क्या है ना ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा कलर निकल के आता है उसका।
हम्म,
उस वजह से थोड़ा सा आपने डिफ्यूज़ कर दिया।
लोग कहेंगे डी क्रोम करा रखा है तो ये वाला क्रोम को ले रखा है। मैं पर्सनली बता देता हूँ ये मेरे एक दोस्त की शॉप है उसने ज़बरदस्ती दिया मेरे को एज अ गिफ्ट के रूप में। अब मैं इसको हटा नहीं सकता।
इसको भी dechrome करा लो।
इसको भी डी क्रोम करा लूँगा मैं इन फ्यूचर
अच्छा ये भाई का चैनल है सनी टू पॉइंट ओ अगर आपको कोई भी भाई थोड़ा बता दीजिए किस तरह की वीडियो बनाते हैं आप।
बेसिकली इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं अगर आपको जैसे it is related to abroad अगर आपको फ़ॉरेन जाना है तो कुछ जानकारी चाहिए कि भाई बिना किसी कंसल्टेंट की हेल्प के आप जा जाना चाहते हैं तो मैं ऐसे आपको ज़रिए बताऊँगा, आप आसानी से चले जाएँगे।
अच्छा। हाँ। अरे वाह ये तो बड़ी काम की चीज़ है फिर।
इन रियलिटी बता रहा हूँ मैं, कई लोगों को भेज भी चुका हूँ, मेरे फ्रेंड्स ही हैं मतलब किसी कंसल्टेंट के पास मत जाओ, खुद से पेपर।
अच्छा।
लोग सोचते हैं ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए आइल्स क्लियर करना पड़ता है, ये मैं आज मिथ दूर करता हूँ लोगों का, बिल्कुल भी नहीं करना पड़ता। पीटीई करके पेपर आता है और वो पेपर की तैयारी के लिए किसी को किसी कोचिंग सेंटर में जाने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक करके होता है।
मैं दो तीन चीज़ बताऊँगा, उसी से आप खुद ही पार कर लोगे पेपर। इतनी आसानी से पास करोगे तो आप खुद हैरान हो जाओगे अपने स्कोर देख के।
आप इवन पीआर के लिए भी अप्लाई कर सकते हो उस रिज़ल्ट से।
अच्छा।
हाँ जी। लोगों को हैरानी होगी I am also a PR holder of Australia मैं जाता नहीं, लेकिन मेरा लगा हुआ एक साल से, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती वहाँ जाने की, मेरी फीलिंग ही नहीं आ रही, क्योंकि सब कुछ है इधर मेरे पास।
अच्छा।
बट मैंने ऐसी ट्राई किया, मेरा सब कुछ क्लियर हो गया, मैंने अप्लाई भी किया।
आपका एग्ज़ाम क्लियर हो गया।
अब देखो मैं कर रहा हूँ, जानकारी दे रहा हूँ, सीधी सीधी बात, अगर मैं आपको कुछ बता रहा हूँ तो पहले खुद के लिए अप्लाई करूँगा।
पहले आपने खुद खुद ने एक्सपीरियंस किया होगा तभी आप अच्छे से बता पाओगे ना।
मैंने किया, मैंने लगाया, मेरा लग गया। I am a P R holder, मैं मेरे पास तीन साल का टाइम है, कभी भी जा सकता हूँ, मैं जाता ही नहीं, क्योंकि मेरे इधर अच्छा काम चल रहा है।
कभी भी जा सकते
वहाँ जाऊँगा, वहाँ पे सब नई कम्युनिटी होगी, नई जगह है मेरी।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। नई तरीके से शुरू करना पड़ेगा सब।
राइट। अगर आप नए नए हैं, जैसे मैं मैं तो मैरिड हूँ, मेरे बच्चे भी हैं, परिवार है मेरा पूरा। अगर अनमेरिड होता उस वक्त ये मुझे पता होता, मैं जा चुका होता, राइट।
तो आप अब चले गए
अब मेरे पास नहीं था कोई संदीप, मैं अकेला था उस वक्त जो मुझे गाइड करने वाला। अब आप लोगों के लिए मैं हूँ, हमसे गाइडेंस लीजिए और जाइए।
हाँ सही बात है बिल्कुल। और कंसल्टेंट्स भी कोई कुछ नहीं करते सब कुछ आपको ही करना पड़ता है।
कुछ नहीं करते, सब पैसा लेते हैं, सब खुद करना पड़ता है।
सब कुछ आपको ही करना पड़ता है।
हाँ जी, हाँ जी।